परेया थानाक्षीत्र के पुनाकला टोला लोड़हर के पास एक घर में 29 वर्षी युवक धर्मिंद्र सिंग की गला घोट कर हत्या करने गए थी जिसको लेकर परिचनों द्वारा प्राथमी की दर्च कराई गए तकनीकी जाच में हत्या के पूरे घटना का उद्वेदन हुआ जिसमें मृदक छोटे भाई और उसके मित्र की द्वारा हत्या करने का मामला उजागर हुआ हिकारी SGPO सुशान कमार चंचल ने प्रेस कॉन्फरेस में बताया कि युवग धर्मिंद्र की पतनी का अवैद संबंध उसके छोटे भाई पपू से था इसके अलावा धर्मिंद्र के द्वारा कई लोगों से कर्ज लिया गया था जिसको लेकर कर्ज देने वाले घर पर आकर गाली गलाउज करके चले जाते थे जिससे युवग पपू और उसका पूरा परिवार परिशार था कर्जदारों से मुक्ती के अलावा भावी से अपने अवैद संबंध को लेकर पपू ने अपने मित्र सतीश कुमार के साथ योशना बद तरीके से हत्या को अंजाम दिया जिसको लेकर 27 अगस्त की रात दोनों युवक ने धर्मिंदर के साथ पहले गाउं के एक निर्माना थे घर में शरापी इसके बाद जब धर्मिंदर पूरी तरह से नशे में हुआ तब छडबांत में वारे तार से गला घोंट कर हत्या कर दी और शर्ब को बगल के धान के खेट में फिल गिया दोनों आरूपी की गिरफतारी को लेकर परया धाना अध्रक्ष मुकेश कमार के साथ पुलिस अधिकारी और सुरक्षा वलों ने निस्ठा से पना करतव्य निर्वहन किया अधिनांग 28 अगस्त दियार 24 को परया धाना ध्रक्ष को एक सुचना प्राप्ष भी की पूना कला गाउं में एक वैक्ति की गला घोटकर हफ्या कर दी गई है इस सुचना के पाप सुने के बाद थाना ध्रक्ष के द्वारा वरे पुलिस प्राविवा ने कुछ पुकित करके वे थाना पुरत रखना स्थल पर पहुंचा गया और सब्कों अपने कबजे में ले ली गी उसके बाद वरे पुलिस पढ़िश को मुझा निज्यसन पे एफसल की टीम और लॉग एश्ट्राइट की टीम पहुंची और जो हैसो अगरत अंसंधान सुरू किया गया कांड की गंभिटा को देखते हुए नुमंदल की इस पधिकारी की नेत्विक्त में एक एसाइटी टीम का जो हैसो गठन किया गया जिसमें परियाथना धेक्स व किनलों की गिरफतार कर दिया गया अधिक्स का नाम जो है सो 37 कुमार के सर मदन परसाद और प्रुसाद और पक्टु कुमाराु कुमारी सिंग है दौनों कुनाकला तक ही घञखना तानविये था कि अभियूक्त के जो भाए है उनका इनका जो है जो है पपकु कुमार वही जो है सो इस घटना में जो है सो में सालिस करता है उनका अपने